तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको CP Plus EzyKam जिसका मॉडल नंबर E25A है, इसकी Unboxing करेंगे। ये जानेंगे कि इसमें कौन-कौन से फीचर हैं और साथ ही ये भी आपको बताने वाला हूँ कि आप इसको अपने मोबाइल में कैसे सेटअप कर सकते हैं। तो अगर हम इसको इंटरनेट से कनेक्ट कर देते हैं तो आप इसको एनीवेयर एनी टाइम कहीं पर भी इसको देख सकते हैं। तो अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेते हैं तो आप इसको खुद से सेटअप कर पाएंगे। तो आइए गाइस, पहले हम इसकी Unboxing करते हैं और जानते हैं कि हमको इस बॉक्स में क्या-क्या मिलता है। बॉक्स को ओपन करते हैं तो आपको इसमें एक मैनुअल मिलती है जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन दी होती है, इसको कैसे सेटअप करना है। लेकिन फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कोई बात नहीं, मैं आपको पूरा Step-by-step बताने ही वाला हूँ कि इसको सेटअप कैसे करना है, इसको ऑन या चलाना कैसे है, ऑपरेट कैसे करना है। तो ये हमारा कैमरा है, ये 2 मेगापिक्सल का डिजिटल कैमरा है और इसका जो फ्रेम रेट होगा 1080 होगा। इसके साथ आपको एक केबल मिलती है, एक डाटा केबल है, ये आपको मिलेगी साथ में। और ये माउंट करने के लिए आपको एक अटैचमेंट मिलता है और कुछ स्क्रू वगैरह मिलते हैं जिससे कि आप इसको वॉल पे माउंट कर सकते हैं। तो इस कैमरे में आपको एडॉप्टर नहीं मिलेगा पावर देने के लिए, एडॉप्टर आपको एक अपना ही यूज़ करना पड़ेगा। बाकी इसकी अगर हम फीचर्स की बात करें तो इसमें फुल एचडी पे रिकॉर्डिंग होगी, यानी कि जैसे कि मैंने पहले बताया 1080 फ्रेम पे रिकॉर्ड करता है ये। और ये वाईफाई इनेबल है, यानी कि वाईफाई से कनेक्ट हो जाता है। और व्यू एंड टॉक का ऑप्शन है, आप इसे एज ए वीडियो डोरबेल की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। 360 रोटेशन है, ये किधर भी घूम जाएगा, यानी कि पैन और टिल्ट दोनों के ऑप्शन आपको इसमें मिलेंगे। और इसमें मोशन अलर्ट का फीचर भी है। और ये एक नाइट विजन कैमरा है और एक सौ अट्ठाईस G B H D card को सपोर्ट करता है। एलेक्सा गूगल डिवाइस को भी सपोर्ट करेगा। I R distance इसका 10 मीटर्स का है, यानी कि जब ये कैमरा नाइट विजन पे ऑपरेट होगा तो लगभग 30 मीटर तक कवर करेगा। तो ये इसके फीचर्स हैं। और इसकी अगर हम कॉस्ट की बात करें तो ये जो कैमरे का प्राइस है फिलहाल एमआरपी तो यहाँ सैंतीस सौ रुपये लिखी हुई है, लेकिन ये आपको ऑनलाइन या बाहर मार्केट में बारह सौ रुपये तक का आसानी से मिल जाएगा। और अभी मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी कि इसमें क्या-क्या आपको मिलता है। आइए अभी जानते हैं कि इसको अपने मोबाइल में कैसे सेटअप करेंगे, या अगर हमको इसका व्यू देखना है अपने मोबाइल पे तो वो कैसे देखेंगे। तो अगर हम इसको इंटरनेट से कनेक्ट कर देते हैं तो आप इसको एनीवेयर एनी टाइम कहीं पर भी इसको देख सकते हैं। तो देखिए इसको सेटअप कैसे करना है, हमको मोबाइल लेना है तो मैं आपको एंड्रॉयड मोबाइल पे करके दिखाने वाला हूँ। और इसका जो ये ऐप है मोबाइल का, ये एप्पल मोबाइल के लिए भी है, यानी कि ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए भी अवेलेबल है। तो फिलहाल मैं आपको एंड्रॉयड पे करके दिखा रहा हूँ। तो सिंपली हमको करना क्या है, ब्राउजर ओपन करेंगे और ये जो इमेज वाला आइकन होता है ना, इस पर क्लिक करेंगे और इसके बॉक्स में आपको देखिए एक क्यूआर कोड मिलेगा। ये देखिए, ये क्यूआर कोड है। तो जब आप इसको स्कैन करेंगे मोबाइल से, देखिए कुछ इस तरह से, और इसके ऊपर टैप करेंगे तो ये आपको प्ले स्टोर पे ले जाएगा, ऑटोमेटिकली उस ऐप पे लेके जाएगा और इसी ऐप को आपको इंस्टॉल करना है। तो टैप करके इसको इंस्टॉल कर लेते हैं मोबाइल में। तो देखिए ऐप इंस्टॉल हो चुका है। तो अभी हम ओपन नहीं करेंगे ऐप, पहले क्या करते हैं पावर देने का एक इंतजाम कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको पावर देंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि इसके साथ एडॉप्टर आता नहीं है, तो फिलहाल हम मोबाइल का एडॉप्टर यूज़ कर ले रहे हैं। और आपको करना क्या है कि इस केबल को यूएसबी पोर्ट पे कनेक्ट करना है एडॉप्टर की, और दूसरे एंड को आपको कैमरे में कनेक्ट करना है। देखिए, और ये जो केबल है ये सी टाइप है, ये सी टाइप केबल है, सी टाइप केबल लगेगी इसमें। ये हमने इसको पावर दे दी है, ये देखिए।
Camera is starting now. Please wait. Wi-Fi connecting, please wait.
तो अभी क्या है, हमने कैमरे को पावर दे दी है और अब हम क्या करेंगे, अपने मोबाइल में उस ऐप को ओपन करेंगे जो अभी हमने इंस्टॉल किया है, इजी कैम के नाम से। इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे एग्री पे टैप करना है आपको, लाइसेंस एग्रीमेंट मांग रहा है, और साइन अप करना है। साइन अप में आपको क्या करना है, इंडिया सेलेक्ट करना है और ईमेल आईडी डालनी है। तो इसमें आप अपनी जीमेल की आईडी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उस पर एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, वही आपको यहाँ पे एंटर करना है। यहाँ पे पासवर्ड के कुछ क्राइटेरिया दिया हुआ है, इसी के हिसाब से कॉम्बिनेशन बना करके पासवर्ड वाली फील्ड में टाइप कर दीजिए। टाइप करने के बाद डन पे टैप कीजिए। इसके बाद आपको गो टू ऐप पे टैप करना है और फिलहाल हम इसको सेव कर लेते हैं। और यहाँ पे आपसे नोटिफिकेशन अलाउ करने के लिए कह रहा है, तो इसको अलाउ कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको कुछ नोटिफिकेशन की सेटिंग्स करनी है, तो इस सेटिंग्स को आप बाद में भी कर सकते हैं। तो अभी हम आगे जाने के लिए गॉट इट पे टैप करेंगे। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, देखिए आप देख रहे होंगे स्क्रीन के बीच में एक प्लस का साइन बना हुआ आ रहा है, आपको इसके ऊपर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पे कई सारे मॉडल्स दिखेंगे जो कि सभी CP Plus के कैमरे के मॉडल्स हैं। तो इसमें आपको अपने कैमरे का मॉडल सेलेक्ट करना है। तो हमारा मॉडल है C P E twenty five A, तो इसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे वो आपको बता रहा है कि पावर ऑन कर लीजिए कैमरे की और ब्लू इंडिकेशन उसमें ब्लिंक करना चाहिए और वॉइस प्रॉम्प्ट यानी कि आपको आवाज सुनाई देनी चाहिए। आवाज हमको सुनाई दे रही है और इसमें ब्लू एलईडी भी ब्लिंक कर रही है। बस अब हमको करना क्या है, नेक्स्ट स्टेप जो लिखा हुआ है इसी के बगल में एक सर्कल है, जब आप इसके ऊपर टैप करेंगे तो ये नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है वो हाईलाइट हो जाएगा। इसके ऊपर टैप करना है आपको। अब यहाँ पे आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज वाले नेटवर्क को सेलेक्ट करना है। तो अभी आपको ये मैं एक चीज़ यहाँ पे ये बता दूं कि अगर आप जियो का या फिर एयरटेल का ब्रॉडबैंड कनेक्शन यूज़ कर रहे हैं तो उसमें जो राउटर लगे होते हैं उसमें दोनों फ्रीक्वेंसी पे वो राउटर काम करते हैं, फाइव गीगाहर्ट्ज़ और टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़, यानी कि दोनों फ्रीक्वेंसी के नेटवर्क का आपको वो सेटअप करके देखे जाते हैं।
Waiting for Wi-Fi connection.
तो यहाँ पे आपको टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का जो नेटवर्क है या जो उसकी एस एस I D है उसी को सेलेक्ट करना है और उसका पासवर्ड डालना है। तो ये जो आप नेटवर्क देख रहे हैं मौर्य के नाम से, ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे काम करता है, इसलिए यहाँ पे शो हो रहा है। 5 गीगाहर्ट्ज़ वाली आपको नेटवर्क वो यहाँ पे नहीं दिखाएगा। तो बस आपको सिंपली करना क्या है, जिससे आप connect करना चाहते हैं उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए।
Waiting for Wi-Fi connection.
अगर एक से ज़्यादा नेटवर्क आपको शो कर रहा है, उसके बाद उसी का पासवर्ड आप यहाँ पे एंटर कर दीजिए। अब देखिए जैसे ही आप पासवर्ड एंटर करते हैं तो ये क्यूआर कोड आपके मोबाइल में ओपन होगा।
Wi-Fi connection.
तो इसको आपको अपने कैमरे के सामने इस तरह से रोटेट करना है। देखिए
Waiting for Wi-Fi connection. Waiting for Wi-Fi connection.
तो आपको वेट करना है कि ये जो कैमरा है ये आपके वाईफाई से पहले कनेक्ट हो जाए, तभी ये आगे वर्क करेगा, अदरवाइज वो नहीं करेगा।
Waiting for Wi-Fi connection. Wi-Fi connecting, please wait.
देखिए अब वो बताने लगा ना कि वाईफाई कनेक्टिंग होने वाला है, वेट कीजिए।
Wi-Fi connection success.
और
Device added successfully.
अब आप सुन सकते हैं उसने कहा वाईफाई कनेक्ट सक्सेसफुली। जब आप ये सुन लें तब आप इसके ऊपर टैप करें, I heard a prompt. तो देखिए आप जैसे ही इसके ऊपर टैप करेंगे ये डिवाइस आपके मोबाइल में ऐड हो जाएगी। ये देख सकते हैं आप, लिखा भी आ गया है, ऐड हो गया सक्सेसफुली। बस आपको डन पे टैप करना है। इसके बाद आपको अपने मोबाइल में कुछ नोटिफिकेशन की सेटिंग्स चेक करनी है कि ये जो सेटिंग्स हैं ये इनेबल है कि नहीं है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले टेस्ट पे टैप करना है। इसके बाद आपको ऑटो स्टार्ट को इनेबल करने के लिए नेक्स्ट पे टैप करना है। अब आपके सामने कुछ मोबाइल ब्रांड्स के लिंक दिखाई दे रहे होंगे, तो जिस भी ब्रांड का आप मोबाइल यूज कर रहे हैं उसी के लिंक पे आपको यहाँ पे टैप करना है। अब क्योंकि मेरा मोबाइल सैमसंग का है तो इसलिए मैं सैमसंग लिंक पे टैप करूंगा। तो जब आप लिंक पे टैप करते हैं तो आपके सामने इंस्ट्रक्शंस ओपन होंगे कि कैसे आपको नोटिफिकेशन की सेटिंग्स को चेंज करना है या सेट करना है। तो यहाँ पे आप अच्छे से समझ लीजिए कि आपको इन ऑप्शंस को कैसे इनेबल करना है। इसके बाद आपको बैक जाना है यहाँ ऊपर से और दोबारा बैक जाना है। दोबारा बैक आने के बाद आपको यहाँ पे देखिए कैमरा शो कर रहा होगा वो। अब आपको अगर लाइव व्यू जाना है तो इस कैमरे के ऊपर टैप करना है। तो देखिए जैसे ही आप टैप करेंगे तो ये कॉन्फ़िगर करेगा और आपको लाइव व्यू दिखा देगा। ये देखिए, ये कैमरे का लाइव व्यू है। अब आप देख सकते हैं, मैं जैसे जैसे इसको रोटेट करूँगा व्यू दिखाता रहेगा। तो अभी हमारा ये जो कैमरा है ये अब हमारे मोबाइल में कनेक्ट हो चुका है। अब इसको हम एनीवेयर एनी टाइम कहीं भी देख सकते हैं। बस शर्त यह है कि पावर और इंटरनेट फेलियर नहीं होना चाहिए।